Hello, hi guys, how are you? I am Neeraj Tiwari. Welcome to to listeners, viewers and subscribers. Guys, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। बेटा आज का ये वीडियो प्राविधिक कला से संबंधित है, क्लास 46 है। आज हम लोग एक शंकु से संबंधित क्वेश्चंस देखेंगे जिस पे अनुविक्षेप एवं उत्सेध खींचना है, जो कि क्षैतिज समतल से 45 डिग्री पे बना हुआ है। ठीक है, तो क्वेश्चंस को ढंग से पढ़ना है, उसके बाद सॉल्व करना है, क्योंकि रीडिंग के लिए आपको पेपर में 15 मिनट टाइम मिलता है। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। एक शंकु का अनुविक्षेप तथा उत्सेध खींचिए जिसकी अक्ष क्षैतिज तल से 45 डिग्री का कोण बनाती है तथा ऊर्ध्वाधर समतल के समानांतर खड़ी है। शंकु का आधार व्यास 4 सेंटीमीटर एवं ऊंचाई 5.5 सेंटीमीटर है। जो शंकु का बेस रखना है, ये व्यास इसका 4 है और हाइट इसकी साढ़े पाँच है, तो ये इसका साढ़े पाँच है और ये इसका 4 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो इस टाइप से हमें निर्माण करना है। क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि ये पक्का छप सकता है। ठीक है, तो छपने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, लगभग 100% है। इसलिए क्वेश्चन हल्के में ना लें, अच्छे से सॉल्व करें, उसके बाद ही। आइए देखते हैं। अगर इसकी रचना आप देखेंगे तो रचना बहुत जटिल भाषा में लिखी हुई है, आप देख सकते हैं। अगर हम लोग इसके फिगर को समझने की चेष्टा करें तो फिगर इसे हम आसान भाषा में समझ सकते हैं। सबसे पहले हमने क्या कहा था, सबसे पहले हमें एक बेस लाइन खींच लेनी होती है। सबसे पहले आप आराम से एक बेस लाइन खींच लीजिए, देन उसके ऊपर आपको जो क्वेश्चंस बताया जा रहा है उसे कर देना है। क्वेश्चंस में क्या कहा गया है, 4 सेंटीमीटर उसका बेस रखना है और 5.5 सेंटीमीटर हाइट रखनी है, एक शंकु बना देना है। तो बेटा एक शंकु आप बना देंगे, लेकिन उससे पहले बताया गया है कि 45 डिग्री कोण भी होना चाहिए। तो 45 डिग्री कोण के लिए आप एक सीधी रेखा खींचिए, चांदा इस पे रखिए आराम से, और चांदे से आप देखिए 45 डिग्री कहाँ आता है, इस पॉइंट पे आता है, तो सीधे ये रेखा खींच दीजिए 45 डिग्री के समानांतर। अब ये रेखा जो कोण बनाती है ये 45 डिग्री सदैव बनाएगी, क्योंकि आप चांदे से माप के बनाए हैं। 45 डिग्री कोण आपने पहले ही कंफर्म कर लिया है। देन आपको करना क्या है, 45 डिग्री के कोण के साथ साथ अब आपको 4 सेंटीमीटर देखना है, लेकिन 2 सेंटीमीटर इस साइड में हो, 2 सेंटीमीटर उस साइड में हो, क्योंकि उसका व्यास कह रहा है 4 सेंटीमीटर है, तो डाटा 2 सेंटीमीटर इधर हो और 2 सेंटीमीटर इधर हो, इस टाइप से यानी 4 सेंटीमीटर एक सीधी रेखा में खींच लेनी है। सीधी रेखा होने के बाद इसकी हाइट 5.5 सेंटीमीटर जहाँ मिलान करती है वहीं हमें कट कर देना है, मिलान कर देना है। हमारा फिगर ड्रा हो गया। अब इसका जो व्यास है 4 सेंटीमीटर है, हाइट जो इसकी है ये 5.5 सेंटीमीटर है, 5.5 सेंटीमीटर, और इसकी जो हाइट है ये 4 सेंटीमीटर है। हो गया, आपने फिगर ड्रा कर लिया। ये वाला जो इसका कोण है, ये वाला 45 डिग्री बताया गया था, 45 डिग्री आपने बना दिया है। अब इसका नामकरण कर देना है ए बी सी डी जो आपको करना है। देन ये वाला जो बेस पॉइंट है आधार रेखा पे जिस बिंदु पे कट कर रहा है, इसका नामकरण अवश्य करिए, क्योंकि बेस पे ही आपने सब कुछ निर्भर किया है, 45 डिग्री का झुकाव अपने बेस पे ही दिया है। अब कुछ लोग कमेंट करेंगे, सर अगर यहाँ पे 45 डिग्री है तो ये यहाँ पे कैसे झुका होगा? तो बेटा अगर यहाँ पे झुकाव 45 डिग्री बेस लाइन के साथ है तो इस वाले पॉइंट पे भी जब आप समानांतर रेखा खींचेंगे, इस वाले के समानांतर, मान लो ए बी रेखा ये है तो ए बी के समानांतर रेखा जब आप किसी भी पॉइंट पे खींचेंगे तो झुकाव सदैव बराबर ही होगा। यहाँ भी 45 डिग्री होगा और यहाँ भी अगर आप शंका लग रहा है खींचेंगे तो ये भी 45 डिग्री ही होगा। तो आपने एक भाग कंप्लीट कर लिया कि क्षैतिज अक्ष पे 45 डिग्री का कोण बनाता हुआ आपने एक शंकु बना दिया है, ठीक है। और अनुविक्षेप होता क्या है बेटा, तो ऊपर से जब आप देखते हैं, ठीक है, और जब ठीक सामने से देखते हैं तो उत्सेध हो जाता है। आइए देखते हैं, अब ये वाला फिगर आपके समझ में आ गया होगा, अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इस वाले फिगर की हम लोग बात करते हैं, तो ये क्षैतिज समतल पे है, इसे हम लोग देखेंगे बेटा। तो ये आपका तो बेस लाइन हो गया, बेस लाइन हो गया। मैं बार बार कहता हूँ जो फिगर आपने ड्रा किया है उनकी डॉटेड लाइनें आप नीचे भी करेंगे, क्योंकि उसी के समानांतर हमें फिगर ड्रा करना होता है हर एक कॉर्नर पे। तो आपने सी पॉइंट लिया, सी पॉइंट को यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, पी पॉइंट लिया, पी पॉइंट को यहाँ आपने ड्रॉ कर दिया, ऐसे ही ए पॉइंट लिया, ए पॉइंट को आपने यहाँ ड्रॉ कर दिया। तो ये कंफर्म हो गया कि इस लाइन से इस लाइन के मध्य ही हमें ये फिगर ड्रॉ करना है, ठीक है। अनुविक्षेप इसी पे बनेगा इसका। अब अनुविक्षेप इसी पे बनेगा, इसका जो प्रामाणिकता है वो आप इसी बेसिस पे तय कर पाएंगे कि पॉइंट तो फिक्स हो गई। अब बेस लाइन मेरी ये है और इसकी जो ये वाली भुजा है ये चार रखनी है और इसकी जो ये वाली हाइट है ये साढ़े पाँच ही रखनी है, ये वाली, तो इसे 5.5 ही रखना है सेंटीमीटर में। तो ये कंफर्म हो गया। अब आप इसे आराम से कर सकते हैं। आइए कैसे, तो पहले आप ये डॉटेड लाइनें खींच लिए, ये कंफर्म हो गया, सी पॉइंट कंफर्म हो गया और ए पॉइंट कंफर्म हो गया। अब ये डॉटेड लाइनें आपकी फिक्स हो गई कि यहीं पे ये फिगर बनना है। देन अब काम क्या करना है, जो आपने ये बेस पॉइंट रखा था, जो बेस पॉइंट रखा था ये 45 डिग्री आपने खींचा, तो इसकी ये जो साढ़े चार सेंटीमीटर लाइन, सॉरी चार सेंटीमीटर लाइन खींची थी, मैंने कहा था दो सेंटीमीटर इतना होगा, दो सेंटीमीटर इतना होगा, उसका जो पॉइंट आपने ड्रा किया, D point, P point, Q point, जो आपने नाम दिया, उसी के समानांतर देन रेखा अगली खींच देनी है। जो आपने ये वाली रेखा खींची थी इसी के समानांतर पॉइंट से रेखा खींच देनी है। अब ये पता चल गया कि मेरा जो अगला वाला फिगर ड्रा हो रहा है, अगला वाला फिगर का केंद्र बिंदु हमें मिल गया है, ये पॉइंट, ठीक है। तो ये इसका केंद्र बिंदु हो गया। यहाँ से आप सीधी रेखा खींचेंगे, ऊपर जिस पॉइंट पे कट करेगी ऊपर वाली रेखा को, ये उसका मैक्सिमम दूरी हो गया साढ़े पाँच सेंटीमीटर। देन इस वाले बिंदु पे जहाँ से टच करता है इस वाले बिंदु से, वहाँ से आप इधर टच कर दीजिए, वही एक प्रोसेस इधर कर दीजिए। अभीष्ट जो है शंकु यही बन के तैयार होगा, यही इसका अनुविक्षेप होगा। अगर इसका नाम आपने ए बी सी रखा है, ए बी सी और क्यू रखा है, तो इसका नाम आप रखेंगे ए डैश, इसे बी डैश करना होगा, इसे सी डैश करना होगा और इसे क्यू डैश करना होगा। ठीक है, तो ये आपका अभीष्ट अनुविक्षेप हो गया, जिसमें आपने व्यास पहले ही क्वेश्चन में बता दिया गया था, चार सेंटीमीटर इसका व्यास है और जो है इसकी ऊंचाई हाइट जो है साढ़े पाँच सेंटीमीटर है। प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अब आपको रचना विधि लिखनी है। तो रचना विधि में आप क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने एक क्षैतिज समतल पे 45 डिग्री बिंदु के साथ एक रेखा खींची, जिसमें हमने 45 डिग्री कोण के साथ एक अदर रेखा से मिलान कर दिया। 45 डिग्री कोण के साथ आपने जो ये वाली रेखा मिलान की थी, ये वाली बेस लाइन से ये 45 डिग्री आपने दर्शाया था, उसी पे आपको फिगर ड्रॉ करना है। लेकिन कब ड्रॉ करना बेटा, तो दो सेंटीमीटर की दूरी इधर हो जाए, दो सेंटीमीटर की दूरी इधर हो जाए, क्योंकि चार सेंटीमीटर हमें इसका व्यास रखना है। उतनी दूरी पे आप फिट करेंगे। देन आपको एक इसकी हाइट देख लेनी है, साढ़े पाँच सेंटीमीटर जहाँ पे पूरा होता है, इन्हीं कॉर्नरों से सीधे मिलान कर देना है और कुछ नहीं करना है। कुछ लोग अभी भी कंफ्यूज हैं, सर कितने पेपर होते हैं? बेटा पेपर एक ही होता है, मैं पुनः कहता हूँ, अभी आप समझ जाइए, नहीं तो आगे बड़ी दिक्कत होगी। प्राविधिक कला केवल और केवल एक पेपर होगा, सौ अंक का होगा और तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको सॉल्विंग टाइम मिलेगा। सौ अंक को छः खंडों में डिवाइड किया गया है। चैनल के माध्यम से आपको पेड ग्रुप में सब कुछ डाटा जारी किया गया है, बताया गया है, सबका पीडीएफ मिल गया है और पेड ग्रुप में आप लोग निश्चित रूप से जुड़ें। पेड ग्रुप में जुड़ने के लिए नंबर है seven three eight zero four six four six zero seven. इसे आप सेव करें और उसके बाद इस पर आप एंट्री प्राविधिक कला लिख के भेजें। आपसे टेक्निकल टीम संपर्क करेगी, बता देगी पूरी जानकारी क्या है, कैसे है, कैसे आप फ़ायदा ले सकते हैं। और मैं पुनः कहता हूँ, एक ही पेपर होना है, भविष्य में केवल एक ही पेपर आप दे सकते हैं। इसमें ये नहीं है कि आप स्क्रूटनी डालेंगे फिर आप दे सकते हैं या इस बार फेल हो गए अगली बार दे देंगे, बेटा ऐसा नहीं है। एक बार आप पेपर डालेंगे पास तो आपको हर हाल में कर ही देगा। कोई तीस परसेंट पाएगा, कोई तैंतीस परसेंट पाएगा, कोई पचास परसेंट पाएगा, कोई मेहनत करेगा वो अस्सी से नब्बे परसेंट पा जाएगा। तो बेटा क्यों ना आप मेहनत के साथ करें, क्यों खिलवाड़ कर रहे हैं? एक ही बार पेपर देना है, अच्छे अंक होंगे तो मान लो आज की डेट में आपका पेपर हो रहा है, मेरिट बेस नहीं लग रहा है, मेरिट लग जाए तो क्या होगी, तो अगर आपके नब्बे परसेंट नंबर हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। ऐसा अगर मान लो उसने दिशा निर्देश जारी कर दिया तो क्या होगा, तो इसलिए आप लोग अच्छा अंक लेके आए। मैं पुनः कहता हूँ, अच्छे अंकों के लिए आपको अच्छे गाइडेंस की ज़रूरत होती है, अच्छे बुक्स की ज़रूरत होती है, अच्छे नोट्स की ज़रूरत होती है, जो कि मार्केट में बिल्कुल भी नहीं उपलब्ध है। लोग कहते हैं सर बुक्स जो मिल रही हैं उसका लिंक शेयर कर दीजिए। बेटा लिंक क्या शेयर करें, मार्केट में इतनी बुक्स आ गई हैं जिसमें ये दिक्कतें हैं कि उसका टू कॉपी मिल रहा है। बार बार बंदे फ़ोन कर रहे हैं, सर ये बताइए ये वाली बुक्स ओरिजिनल नहीं है, क्या किया जाए। मैं पुनः कहता हूँ बेटा उसे वापस कर दो, क्योंकि कंटेंट उसमें अच्छा नहीं लिखा है। और जब आपको कंटेंट अच्छा नहीं मिलेगा एन सी आर बेस्ड, तो फिर आप कैसे पास आउट करेंगे, ये कंफर्म नहीं हो पाता है। तो इसलिए बुक्स के चक्कर में ज़्यादा ना पड़ें। जो बुक्स आपके पास मिल रही है, मैं बुक्स वाला वीडियो के लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ, उसे आप लोग देख लें। अगर बुक्स मिल जा रही हैं अच्छी बात है, उसकी तैयारी करें, लेकिन अच्छे गाइडेंस की भी ज़रूरत होती है, अच्छे नोट्स की भी ज़रूरत होती है, जिसके लिए आप पे, पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे पाँच से छः बार प्रैक्टिस करनी है, पाँच से छः बार इसकी प्रैक्टिस करनी है, पक्का ये छपेगा क्वेश्चंस। जब मैं आपको महामैराथन कराऊंगा उसमें भी बताऊंगा इसके महत्व क्या है। ठीक है, तो इस टाइप से आप रचना विधि लिख सकते हैं। फाइनली हमने एक पहले क्षैतिज समतल रेखा खींची, उस पर पैंतालीस डिग्री कोण निर्गत किया, देन हमने शंकु का निर्माण किया, जिसमें उसका जो बेस है यानी व्यास था उसे चार सेंटीमीटर रखा, उसकी हाइट साढ़े पाँच सेंटीमीटर रखी। इस टाइप से हमने उसका निर्माण किया, P Q R A B C जो आपने नाम किया है। ठीक है, देन उत्सेध खींचा, उसके बाद अनुविक्षेप का काम हुआ। अनुविक्षेप में भी आपने क्षैतिज समतल था, अब उसके बाद ऊर्ध्वाधर समतल आपने रेखा खींची, उस पर आपने पूरा बेसिस लाइन किया और वही डॉटेड लाइनों पे आपने फिगर ड्रा किया, जो कि शंकु अगर इसका नाम ए बी सी है तो इसे A dash B dash C dash के नाम से आपने रखा और वही काम पूरा यहाँ भी किया है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है बेटा वीडियो लाइक कर दो और फ्रेंड्स के बीच जरूर शेयर कर दो, जिससे अधिक लोग लाभान्वित हो पाएँ। अगर चैनल पे पहली बार प्रतिभाग कर रहे हैं, चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।